BSP के इंडिया गटबंधन जोइन करने या तीसरा मोर्चा बनाए जाने की खबरों पर आज खुद बस्पा अध्यक्ष मायावती ने विराम लगा दिया। मायावती ने इस बारे में दो ट्वीट किये। उन्होंने लिखा, BSP देश में लोकसभा का आमचुनाव अकेले अपने बलबूते पर पूरी तयारी वद्दमदारी के साथ लड़ रही है। ऐसे में चुनावी गटबंधन या तीसरा मोर्चा आधी बनाने की अफवाँ फैलाना यह घोल फेक व गलत निउस। मीडिया ऐसी शरारत पूर्ण खबरे देकर अपनी विश्वस्नियता न खोए। लोग भी सावधान रहें। खास कर यूपी में BSP की काफी मजबूती के साथ अकेले चुनाव लड़ने के कारण विरोधी लोग काफी बेचैन लगते हैं। इसलिए ये आए दिन किस्मकिस्म की अफवाहें फैला कर लोगों को गुम्रा करने का प्रयास करते रहते हैं। किन्तो बहुजन समाज के हित में BSP का अकेले चुनाव लड़ने का फैसला अटल है। इससे पहले मायावती को लेकर कहा जा रहा था कि वह कॉंग्रेस के साथ गट बंधन कर सकती हैं। और इंडिया गट बंधन उन्हें पी-एम पत का उमीदवार घोशित कर सकता है। सियासी गलियारों में चर्चाथी की मायावती कॉंग्रेस से हाथ मिला सकती हैं। और उनकी पार्टी यूपी के अलावा अन्य राज्यों में भी गट बंधन को लेकर साथी की तलाश में हैं। ऐसा इसलिए भी कहा जा रहा था कि पिछले लोकसभा चुनाव के दौरान मायावती ने अकेले दम पर चुनावी अखाडे में उतरने का फैसला किया था। लेकिन बाद में सभी को चौका दिया था। उन्होंने अपनी धुर विरोधी समाजवादी पार्टी से गट बंधन किया था। लेकिन फिलहाल बसपा इंडिया और एंडिये गट बंधनों से लगातार दूरी बनाए हुए हैं। लेकिन इनसे अलग लोकसभा चुनाव की तैयारी कर रहे दलों का साथ तलाश रही है। इसी कड़ी में तेलंदाना में के चंदरशेखर राव की पार्टी भारत राष्ट्र समिती के साथ ने बसपा गट बंधन कर लिया है। इसे देखते हुए ये क्यास लगाए जा रहे थे कि मायावती चुनाव से पहले कोई बड़ा एलान कर सकती है। लेकिन फिलहाल उन्हें साफ कर दिया कि वो ना ही तीसरा मोर्चा बना रही है और ना ही किसी गट बंधन में शामिल हो रही है। हाला कि वो पहले ही कह चुकी है कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी। पूरी त्यारी वह दमदारी के साथ अकेले ही लड़ेंगी। और इनी के बलबूते पर ही हमने संद 2007 में यहां अबादी के इसाब से देश के सबसे बड़े परदेश उत्तर परदेश में अकेले ही चुनाव लड़कर फिर अपनी पार्टी की पूर्ण भूमत की सरकार भी बनाई थी। इसलिए अपने इस अनुभव को भी खास ध्यान में रखकर हमारी पार्टी लोगसबा के ज्याम चुनाव अकेले ही लड़ेगी। तथा देश की जातिवादी, पूंजिवादी, संकीण वे संप्रदायक सोच रखने वाली सभी विरोधी पाटियों से अपनी दूरी बनाके रखेगी। लेकिन सब जानते हैं कि राजनीती एक ऐसा क्षेत्र है जहां कभी भी कुछ भी हो सकता है। खबर तो ये भी है कि मायावती अब MP में भी चुनाव लड़ने की तयारी कर रही है और मध्यप्रदेश की सभी लोगसभा सीटों पर बसपा अपने कैंडिडेट उतारेगी। ऐसे में विरोधियों की मुश्किले बढ़ने वाली है। आप मायावती के अकेले चुनाव लड़ने के फैसले को कैसे देखते हैं? कमेंट करके अपनी राय हम तक जरूर पहुचाए। इस विडियो को अन्य लोगों के साथ शेर करें और दन्यूस बीक को सब्सक्राइब करना ना भूले। विडियो के अंत में एक छोटी सी अपील। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। का नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें।